Hello friends, welcome back to my channel. और आज की ये जो मैं वीडियो बना रही हूँ ये है फेस्ट, चूँकि बहुत सारे फेस्टिवल आ रहे हैं तो उसी का फेस्टिवल लुक मैं आप लोग के साथ में शेयर कर रही हूँ कि इतने अच्छे अच्छे से फेस्टिवल आ रहे हैं तो उस पर आप सिंपल और एलिगेंट टाइप का मेकअप किस तरीके से कर सकती हैं। और स्पेशल ये है आज के मेकअप ट्यूटोरियल का कि मैं इस येलो कलर के कॉम्बिनेशन के साथ में सूट करने वाला मेकअप यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि ये एक ऐसा कलर है, वाइब्रेंट कलर है, जो कि मुझे लगता है कि सारे ही फेस्टिवल में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है और बहुत ही अच्छा लगता है सारे ही इंडियन स्किन टोन के साथ में। तो मेकअप शुरू करने के लिए सबसे पहले स्किन को अच्छे से क्लीन कर लिया मैंने, मतलब फेस वॉश से वॉश कर लिया और फिर उसको ड्राई कर लिया। बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं, थोड़ा सा ड्राई हो जाए, हो गया। उसके बाद अब मैं अपनी स्किन को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज़ करूँगी, क्योंकि मॉइस्चराइज़र के बिना अगर मेकअप स्टार्ट करेंगे तो ड्राई हो जाती है स्किन। तो ये मैंने नीविया का मॉइस्चराइज़र यूज़ किया है और टैप टैप करके, चूँकि हल्का पानी था तो पानी के रहते हुए अगर मॉइस्चराइज़र लगाया जाए तो स्किन उसको बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेती है। तो वाटर के साथ ही मैंने इस तरीके से मॉइस्चराइज़र अप्लाई को अप्लाई कर लिया और मॉइस्चराइज़र बहुत जब बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब हो गया तो उसके बाद नेक्स्ट मैंने अपने अंडर आई के एरिया को अच्छे से कंसील किया है। कंसीलर इसलिए भी बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि आपके आइज़ को ये डिफ़ाइन करता है, प्लस जो भी ब्लैक हेड्स या पैचेस होते हैं उन सबको वो कवर अप करता है। तो इसलिए अगर आपके डार्क सर्कल्स बहुत ज़्यादा, चूँकि मेरे बहुत ज़्यादा मुझे अंडर आई का प्रॉब्लम नहीं है, बट फिर भी थोड़ा सा हाईलाइट करने के लिए, डिफ़ाइन करने के लिए आइज़ को कंसील करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो अंडर आई और ए आइज़ के ऊपर के एरिए को अच्छे से मैंने कंसील कर लिया। और इसके बाद ये जो मेरा ब्लेंडर है उसको मैंने डैप कर लिया था पानी में और उसके बाद उसको अच्छे से उससे मैं ब्लेंडिंग कर रही हूँ। आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी फिनिशिंग आती है ब्लेंडर से जब हम ब्लेंड करते हैं तो। अब इस तरीके से ये ब्लेंडिंग जब कंप्लीट हो जाएगी तो उसके बाद जो भी पैचेस है जहाँ पे मुझे लग रहा है कि कंसील करने की ज़रूरत है उन सारी जगहों पे मैं इस तरीके से कंसीलर अप्लाई करूँगी। लिप्स के पास में भी थोड़ा सा कंसीलर अप्लाई करूँगी ताकि लिप्स भी थोड़े से डिफाइंड हों, वो भी थोड़े से अच्छे से दिखें। और इस तरीके से लिप्स के अपर और लोअर एरिया में और जहाँ पे भी पैचेस हैं उन सारे जगहों को अच्छे से मैं कवर अप कर लूँगी। और इसके बाद ये फाउंडेशन अप्लाई कर रही हूँ मैं। फाउंडेशन ये मेरा वही हुडा ब्यूटी वाला ही है, अभी मेरा वही चल रहा है। हालांकि अभी फेस्टिव सीज़न आ रहा है तो मैं सोच रही हूँ कि एक और नया फाउंडेशन लूँ। आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप कौन सा फाउंडेशन यूज़ करते हैं और उसका क्या है आपके साथ इम्पेक्ट। फ़िलहाल मैं जो यूज़ करूँगी नेक्स्ट उसका भी रिव्यू आप लोग के साथ में ज़रूर शेयर करूँगी। तो इस तरीके से मैंने ब्लेंडिंग कर ली है, अपने ब्लेंडर को अच्छे से डैप कर लिया था और उसके बाद अब मैंने ये आई मेकअप शुरू कर रही हूँ। तो आई मेकअप के लिए ये मैंने डार्क ब्राउन ये ऑरेंज कलर लिया है, डार्क ब्राउन कलर लिया है, उससे मैं अपनी क्रीज़ को फॉर्म कर रही हूँ। सबसे पहले देखिए, क्रीज़ को फॉर्म करने के लिए हमेशा डार्क पिगमेंट्स को ही यूज़ करना चाहिए। उससे क्या होता है कि आइज़ आपकी बहुत ज़्यादा फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है आइज़ की। तो इस वजह से बिल्कुल डार्क ब्राउन कलर को मैंने यूज़ किया। और नेक्स्ट मैं इसके ऊपर ऑरेंज कलर का यूज़ कर रही हूँ। मतलब मैं इसके साथ ऐसे ऐसे कलर्स ले रही हूँ जो कि साड़ी में एक तो प्रेजेंट हो, प्लस वो बहुत अच्छे से जाएँ उसके साथ। नेक्स्ट ये मैं येलो कलर का अपने आइज़ के ऊपर में पिगमेंट लगा रही हूँ और ये स्पार्कल पिगमेंट है ताकि जो है हाईलाइटिंग हो आइज़ की वो अच्छी सी लगे और थोड़ा सा बोल्ड लगे आइज़। हालांकि अभी आप देखिएगा अभी इस तरीके से लग रहा है, बट जब फिनिश हो जाएगा मेकअप तो ये बहुत बोल्ड नहीं लगेगा, क्योंकि अभी इसके फिनिशिंग के लिए मैं दोनों एजेस के ऊपर में ब्लैक शेड्स को भी यूज़ करूँगी। अब ये नेक्स्ट मैं अपने आई शेडो को कंप्लीट कर रही हूँ, क्योंकि आईब्रोज़ होती है ना, जब वो कंप्लीट हो जाती है, मतलब फिल हो जाती हैं, तो उसके बाद शेप बहुत अच्छा आता है, तब आपकी जो एग्जैक्ट आपका आई मेकअप है वो समझ में आता है। और इसके बाद ये जो मैंने आपको बोला था कि कॉर्नर्स को मैं फिनिश करने के लिए हल्का सा black colour, light brown colour लेकर के मैंने उससे ये इसको फिनिश दिया था। और लूज़ पाउडर लेकर के इस तरीके से मैंने अपने अंडर आई के मेकअप को, मतलब जो कुछ भी मैंने लगाया है बेस में, अपने बेस को सेट कर रही हूँ अच्छे से, क्योंकि वैसे भी आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि ह्यूमिडिटी की वजह से थोड़ा सा पसीना भी आ रहा था, तो इसलिए मैंने सोचा कि मेकअप को अच्छे से सेट कर लिया जाए। मेकअप सेट करने के बाद में अब कॉन्टोरिंग कर रही हूँ मैं। हाँ, आज मैं पहली बार पाउडर कॉन्टोरिंग का इस्तेमाल कर रही हूँ, अदरवाइज़ मैं हमेशा क्रीम बेस कॉन्टोर का ही इस्तेमाल करती हूँ, बट फर्स्ट टाइम मैंने ये पाउडर कॉन्टोर का इस्तेमाल किया और रियली बता रही हूँ इसका एक्सपीरियंस मुझे वो क्रीम बेस वाले कॉन्टोर से ज़्यादा बेटर लगा। मतलब इसको थोड़ा सा ब्लेंड करना ज़रूर मुश्किल होता है, क्रीम बेस बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाता है, बट पाउडर कॉन्टोर को आपको ब्लेंड करने में थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है, बट इसका इम्पैक्ट मुझे उससे ज़्यादा बेटर दिखा। आप देख सकते हैं कि नोज़ का कितना अच्छा इम्पैक्ट आया है इस तरीके से ब्लेंडिंग करने के बाद में। और इस तरीके से मेरी क्रीजिंग कंप्लीट हो गई, सॉरी कॉन्टोरिंग कंप्लीट हो गई है। अब नेक्स्ट जो चीज़ें करनी है, आप देख सकते हैं कि कॉन्टोरिंग करने के बाद में जो लुक होता है ना फेस का, वो बिल्कुल से चेंज हो जाता है। अब इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है वो है फॉल्स आई लैशेज़ लगाना। ये थोड़ा सा मुश्किल काम है क्योंकि अभी मैं इतनी एक्सपर्ट नहीं हुई उसमें, बट स्टिल बहुत अच्छे से सेट हो गई थी मेरी आई लैशेज़ और बहुत जल्दी मैंने इनको सेट कर लिया था। आई लैशेज़ मैं नई लेकर आई हूँ और इसका भी रिव्यू आपको चैनल के ऊपर ज़रूर जल्दी ही मिलेगा। सो गाइज़ प्लीज़ जल्दी से आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरीके की अच्छी अच्छी सी वीडियोज़ मिले। और इसके बाद नेक्स्ट अब मैं काजल अप्लाई कर रही हूँ क्योंकि काजल के बिना तो आंखें बिल्कुल खाली खाली सी लगती हैं। तो फॉल्स आई लैशेज़ पे मैंने लाइनर सेट किया और उसके बाद में काजल लगाया और ये थोड़ा सा हाइलाइटर मैं अप्लाई कर रही हूँ। हाइलाइटर अप्लाई करने के लिए सबसे ज़रूरी तो यही है कि फे मतलब अपने नोज़ की बोन्स के ऊपर में, उसके बाद ये ब्रोज़ के ऊपर की बोन्स पे, और फिर अब ये मैं ब्लशर यूज़ कर रही हूँ। ब्लशर यूज़ करते टाइम ये हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि हमारी ब्लशर का जो कलर है और हमारी लिपस्टिक का कलर है वो अगर मैच करता है तो बहुत अच्छा इम्पैक्ट आता है हमारे मेकअप का। तो इस तरीके से मैंने ब्लशर और लिपस्टिक को मैच करके ये लुक क्रिएट किया है और ये है मेरा मेकअप का कंप्लीट लुक। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को कैसा लगा ये लुक। और ये है मेरा फाइनल लुक साड़ी के साथ में। और इस साड़ी में मैंने कई सारे प्लेट्स बनाने की भी वीडियो बनाई है, वो नेक्स्ट वीडियो आएगी चैनल के ऊपर। सो मेक श्योर कि आप सब्सक्राइब कर लें इस चैनल को। मिलते हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.